सुबह के साढ़े सात बज चुके हैं। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं चित्रा त्रिपाठी। बस अब से थोड़ी ही देर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी kedarnath धाम पहुंचने वाले हैं। Helicopter से वो पौने आठ बजे kedarnath पहुंच रहे हैं। बाबा केदार के दर्शन पूजन के बाद पीएम मोदी आदिगुरु शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण करने वाले हैं। थोड़ी देर में पीएम मोदी पहुंचने वाले हैं, लेकिन उसके ठीक पहले चिनूक Helicopter की ये तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। आपको बता दें कि <clears throat> कुछ ही देर में प्रधानमंत्री चिनूक Helicopter से केदार नगरी पहुंचेंगे और वहां पर बाबा के दर्शन करेंगे। यकीनन उनका आज का ये दौरा काफी ज्यादा महत्वपूर्ण, क्योंकि तीन घंटे का लंबा चौड़ा उनका कार्यक्रम है और वहां पर रहकर विकास कार्यों की समीक्षा के साथ ही कई योजनाओं का शिलान्यास शुभारंभ भी उनकी ओर से किया जाएगा। इसके अलावा पीएम मोदी आदिगुरु शंकराचार्य की प्रतिमा का भी अनावरण करने वाले हैं। दो अलग अलग तस्वीरें आप देख रहे हैं। सुबह कैसी है kedarnath धाम की, वो तस्वीरें आपके सामने हैं। आपको बता दें कि भारी तादाद में लोगों ने अपनी दिवाली सेलिब्रेट की है केदार नगरी में। चूंकि कल बाबा बर्फानी के कपाट सुबह आठ बजे बंद हो जाएंगे, आज पूरी रात वहां पर पूजा अर्चना होने वाली है। उसके ठीक एक दिन पहले पीएम मोदी का ये दौरा अपने आप में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। पीएम मोदी kedarnath की विकास परियोजनाओं का भी जायजा लेंगे। प्रधानमंत्री करीब चार सौ करोड़ की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास आज करने वाले हैं। मंजीत नेगी केदार नगरी से हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। मंजीत, जो कि पंडित पुरोहित पुरोहित वहां पर मौजूद हैं, उनके भी कुछ कंसर्न हैं जिसको लेकर माना जा सकता है कि आज पीएम मोदी के संबोधन में कुछ बड़ा ऐलान उनके मद्देनजर हो सकता है, जैसा कि देवस्थानम बोर्ड का गठन किया गया था जिसको लेकर उन लोगों की ओर से अपनी नाराजगी व्यक्त की गई थी। इसके बारे में कोई जानकारी है क्या? और साथ ही मैं चाहूंगी पीछे की तस्वीरें भी दिखाइए आप।
चित्रा, जो देवस्थान बोर्ड को लेकर यहाँ पर विरोध हुआ पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का, उसको देखते हुए जो प्रशासन है वो काफ़ी सजग है कि प्रधानमंत्री के सामने जो पुरोहित हैं वो विरोध न कर पाएं, उसको लेकर तैयारी की गई है। और इसीलिए फिलहाल श्रद्धालुओं को काफ़ी मंदिर परिसर से बाहर किया गया है, उनकी जांच की जा रही है, मीडिया को तो काफ़ी दूर कर दिया गया है। और एक और अपडेट देना चाहूँगा, अभी जो मिलिट्री Helicopter चिनूक है उसके जरिए बीजेपी के जो नेता हैं, मंत्री हैं, उनको यहाँ पर उतारा गया है। और जो खासतौर से चार धाम स्थानम बोर्ड को लेकर के गठन को लेकर जो विरोध यहाँ पर पुरोहितों का रहा है वो भी लगातार बना हुआ है, उसको लेकर भी तैयारी प्रशासन की तरह तरफ से की, की जा रही है कि किसी तरह से प्रधानमंत्री के सामने वो विरोध के स्वर न उभरने पाए। और अभी जो तैयारियां हैं वो अंतिम चरण में है। आप देख सकते हैं जो श्रद्धालु हैं वो उनको बाहर परिसर की तरफ से बाहर निकाला जा रहा है। सुरक्षा जो कर्मी हैं, खासतौर से एसपीजी के जो लोग हैं, वो वो सभी लोगों को बाहर कर रहे हैं। पूरे परिसर को खाली कराया जा रहा है और दूरदर्शन के जरिए ही पूरे कार्यक्रम को यहाँ पर दिखाने की तैयारी की गई है। सभी जो अभी सरकार के मंत्री हैं इसके अलावा सांसद हैं, सभी लोग अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर देहरादून से चिनूक Helicopter के जरिए पहुंचे हैं। हमने मंत्री धन सिंह रावत से भी बात की, उन्होंने कहा कि आज जिस, जिस तरह से दूसरे चरण में करीब 300 करोड़ की जो परियोजना है उनका उद्घाटन होना है, सरकार के लिए बड़ा दिन है, क्योंकि अब 22 में जो यहाँ पर विधानसभा के चुनाव होने हैं उनकी नैया भी प्रधानमंत्री के इस कार्यक्रम से ही पार होगी।
ठीक है, मैं मैं आपसे एक और जानकारी चाहूंगी मंजीत, चूंकि आप खुद भी Uttarakhand के ही रहने वाले हैं, ऐसे में आप वहां की स्थिति को ज्यादा बेहतर बता सकते हैं।
ऐसा
2013 में और मौजूदा वक्त में किस तरह का फर्क आप देखते हैं, क्योंकि सभी के जेहन में ये सवाल है कि सरकार की ओर से जो दावे किए गए हैं विकास के कार्यों को लेकर, आज पीएम मोदी भी खुद उद्घाटन और शिलान्यास करने का उनका लंबा चौड़ा कार्यक्रम है, कितना बड़ा परिवर्तन आपने देखा है अपनी आंखों से मंजीत?
देखिए चित्रा, 2013 की आपदा के दौरान करीब एक महीने में यहाँ पर रहा था। उस दौरान जो मंदाकिनी और सरस्वती में जो बाढ़ आई थी उसकी वजह से जो तबाही हुई थी, पूरी केदार नगरी तबाह हो गई थी। और उसके बाद काफ़ी कोशिशें हुई पुनर्निर्माण को लेकर। 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, उसके बाद काम को चरणबद्ध तरीके से बनाने का काम हुआ। हालांकि छः महीने बर्फबारी की वजह से जो निर्माण के काम होते हैं वो रुक जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि प्रधानमंत्री लगातार यहाँ आते रहे हैं, खुद दिल्ली से भी वो वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए लगातार जो काम है उनको मॉनिटर करते रहे हैं, उसकी वजह से काम में तेजी आई।
बिल्कुल
हालांकि जो राज्य सरकार है उसकी तरफ से वो तेजी देखने को नहीं मिलती है, लेकिन निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वजह से आज ये पूरा जो नया स्वरूप में हम केदारपुर नगरी को देख रहे हैं अभी भी, हालांकि तीसरे चरण के काम अभी बाकी हैं। सरस्वती घाट जो मेरे पीछे आप देख सकते हैं, काम अभी पूरी तरह से नहीं हुआ है, लेकिन काफी काम जो सुरक्षा दीवार है नदी के किनारे वो हो गई है, शंकराचार्य की समाधि बना दी गई है, मंदिर के पीछे भी सुरक्षा दीवार को बनाया गया है।
जी
तो ये जो केदारपुरी का नया रूप दिख रहा है, इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक अहम भूमिका है।
ठीक है, बिल्कुल, मैं लौटूंगी आपके पास। यकीनन पीएम की लगातार नजर और शंकराचार्य की जिस मूर्ति का अनावरण वो करने जा रहे हैं, पीएमओ की ओर से ही उस मूर्ति को फाइनल किया गया था कि कौन सी मूर्ति वहां पर लगेगी। कर्नाटक से वो मूर्ति अलग अलग भागों में वहां पर पहुंची और आज उस मूर्ति का अनावरण करने के लिए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी होगी। बाबा के दर्शन करेंगे। Kedarnath नगरी पूरी तरह से तैयार है, जैसा कि तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं। कल बाबा के कपाट बंद हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो धर्माचार्य हमारे साथ मौजूद हैं, एक एक उनसे मैं जल्दी से जानकारी ले लेती हूँ। राजकुमार शास्त्री जी, आपसे शुरुआत करते हुए, केदार नगरी का और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक अनूठा और अलग रिश्ता है, लेकिन आप वहां की महत्ता के बारे में हमारे दर्शकों को क्या जानकारी देंगे?
जी।
किस तरह से बाबा के दर्शन मात्र से मोक्ष की प्राप्ति होती है और जीवन के हर कष्ट से व्यक्ति मुक्त हो जाता है?
जी देखिए चित्रा जी, दो प्रकार के शिवलिंग होते हैं, एक ज्योतिर्लिंग होते हैं और एक शिवलिंग होते हैं जिनकी सामान्य ब्राह्मणों के द्वारा स्थापना की जाती है।
जी।
तो सौराष्ट्रे सोमनाथम चा श्रीशैले मल्लिकार्जुनम उज्जैन्यां महाकालम ओंकारम ममलेश्वरम परल्यां वैद्यनाथं च डाकिन्यां भीमशंकरम सेतुबंधे तु रामेशं नागेशं दारुकावने वाराणस्यां तु विश्वेशं त्र्यंबकं गौतमी तटे हिमालये तु केदारं घृष्णेशं च शिवालये। बारह ज्योतिर्लिंग हैं जो कि सभी लोग जानते हैं। वैसे मुख्य रूप से पंद्रह ज्योतिर्लिंग हैं, लेकिन पंद्रह में बारह ज्योतिर्लिंग हैं जिनकी सभी को महत्ता मालूम है, और अभी भी तीन ज्योतिर्लिंग गुप्त हैं जो प्रायः लोगों को उनका ज्ञान नहीं है।
हम्म।
और इन बारह ज्योतिर्लिंगों में ग्यारहवां ज्योतिर्लिंग है kedarnath.
Kedarnath, बिल्कुल।
तो यह केदार घाटी पर स्थित है। देखिए, ज्योतिर्लिंग और सामान्य लिंग में अंतर क्या है। जो स्वयंभू है, अपने आप जहां भगवान शिव प्रकट हुए और भगवान शिव प्रकट होकर के जहां पर अपनी विभिन्न प्रकार की लीलाएं की, वह ज्योतिर्लिंग के रूप में, जिस प्रकार शिव पुराण में ब्रह्मा और विष्णु के विवाद का एक प्रसंग आता है।
ठीक है, मैं चाहूंगी कि आप अगर केदार नगरी के बारे में ही, चूंकि ज्योतिर्लिंग को लेकर मैं आ रही हूं, एक एक छोटा सा कमेंट आपसे भी डीपी शास्त्री जी, फिर सर्वानंद जी भी आपके पास आऊंगी। चूंकि kedarnath में परसों मैं वहां पर दिन भर थी, जो वहां पर ज्योतिर्लिंग है वो नंदी के कुबड़ का है। वो तमाम अन्य ज्योतिर्लिंग जो हमने अलग-अलग जगहों पर दर्शन किए हैं वहां से वो बिल्कुल अलग हैं। उसके बारे में डीपी शास्त्री जी अगर आप जानकारी दें।
जी, मैं आपको बताऊं, बाबा की जो नगरी है, ज्ञान क्षेत्र से मोक्ष भूमि माना गया है। उस स्थान पे पांडव लोग भी जाकर के तपस्या किए और तपस्या करने के बाद वहां से स्वर्ग की यात्रा उनकी प्राप्ति हुई, वैकुंठ की यात्रा प्राप्ति हुई।
बिल्कुल।
वो जो नर नारायण पर्वत है, बद्रिका क्षेत्र, केदार क्षेत्र, वो भगवान विष्णु और भगवान शिव का एक स्थान पूर्ण रूप से है। इसमें जब हम भगवान को वंदना करते हैं तो आज विशाखा नक्षत्र है और उसके स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं।
जी।
तो सबकी कामना सनातन धर्म की जो आज परचम पूरा विश्व में प्रधानमंत्री के द्वारा जन जन में गया है, चाहे दीपावली हो, चाहे शंकराचार्य जी की प्रतिमा का पूजन हो।
जी।
वंदे देव उमाम पतिम सुरगुरुम, वंदे जगत कारणम, वंदे पन्नगभूषणम मृगधरम, वंदे पशुनाम पति, वंदे सूर्य शशांक वहिनयनम, वंदे मुकुंदम प्रियम, वंदे भक्त जनम श्रेयम च वरदम, वंदे शिवाशंकरम। जो महादेव हैं, जिनके सूर्य और चंद्रमा जो हमारे ज्योति के रूप में हम लोग पूजन करते हैं, वे स्वयंभू शिवलिंग kedarnath है।
जी।
जो व्यक्ति बाबा के दर्शन करता है, जन्म जन्मांतर को पाप को धो देता है, आयु यश कामना की सिद्धि होती है। और उसके जो संकल्पित कार्य होता है, केदारेश्वर में जो व्यक्ति जाता है, वो जा करके अपने चाहे विजय की प्राप्ति हो, धन यश की प्राप्ति हो, संतति की कामना हो, बाबा उसे परिपूर्ण कर देते हैं।
ठीक है।
ये महिमा है।
सर्वानंद सरस्वती जी, अब मैं सीधे आपका रुख करते हुए बाबा की महिमा के बारे में आप हमारे दर्शकों को क्या जानकारी देंगे?
मेरे से करें चित्रा।
जी जी बिल्कुल।
देखिए, केदार घाटी पर जो भगवान केदार लिंग है, जो आपने एक प्रश्न किया कि उनका प्रश्न नंदी की तरह है, तो भगवान शिव के साथ एक ऐसी घटना घटी कि जिससे कि भगवान को अंतर ध्यान होना, पशु का रूप धारण किया उन्होंने और उस रूप से को भी उसने पहचान लिया राक्षस ने, और उसने तब भगवान ने वहां से प्रवेश किया।
जी। बिल्कुल।
तो उनका पृष्ठ भाग जो है ये केदार घाटी पर है वहां, और मुख जो है पशुपतिनाथ में निकला है।
बिल्कुल।
तो इसलिए कहा गया है कि ज्योतिर्लिंग ये बहुत ही प्रभावी ज्योतिर्लिंग है। भगवान वहां पर साक्षात हैं, क्योंकि जहां शंकराचार्य ने अपना
आप अपनी बात को आगे बढ़ाएगा। एक बार ये तस्वीर सामने आ गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री को आप देख पा रहे हैं और तमाम दूसरे नेता भी पहुंचे हुए हैं प्रधानमंत्री के स्वागत करने के लिए। देहरादून की ये तस्वीरें आपके सामने है। आप यहीं से Helicopter के जरिए सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे केदार नगरी, वहां पर करेंगे बाबा केदार के दर्शन। ये तस्वीरें आपके सामने है। पीएम मोदी Uttarakhand पहुंच चुके हैं। सर्वानंद जी, अपनी बात पूरी कीजिए आप।
जी, तो भगवान का जो पृष्ठ भाग है ये इसी की पूजा होती है। वहां पर नहीं पे जलाभिषेक होता है, यहाँ से लोग जल ले जाते हैं। और सरस्वती मंदाकिनी दोनों पवित्र नदियां उन वहां उनके कलकल करते हुए भगवान का अभिषेक करती हैं। तो भगवान की तपस्थली में, जिसको अभी हमारे दोनों मित्र जिस तरह से बहुत अच्छी व्याख्या कर रहे थे, तो ये बहुत आज का जो दिन है, शंकरम शंकराचार्यम केशवम बादरायणम सूत्र भाष्य कृतौ वंदे भगवंतौ पुनः पुनः। आज के भगवान शंकराचार्य की प्रतिमा का भी अनावरण होगा, जहां भगवान शंकराचार्य अपनी 32 साल की आयु में चार धामों का निर्माण, उत्तर में बद्रीनाथ, दक्षिण में रामेश्वरम और साउथ में भगवान द्वारका और इस पश्चिम में द्वारका और साउथ में भगवान ने जो रामेश्वरम हो गया और पूरब में जगन्नाथ।
बिल्कुल।
तो चारों धामों की स्थापना करने वाले शंकराचार्य, जिन्होंने भारतीय संस्कृति का उद्घोष नाद डम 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 जो भगवान शिव का नाद है, डमरू है, उसके अनुसार शंकराचार्य ने भगवान शिव की एक स्तुति करते हुए, क्योंकि स्वयं प्रकट ये शिवलिंग है, भगवान साक्षात वहां है।
बिल्कुल
प्रभो शंभो दीनम विहित शरणम तव चरणयो भवारण्यादस्मात् विषम विषयात् सर्व भयदात समुद्धृतो श्रद्धा विधुरमपि बद्धा दरकरम दया दृष्ट्या पश्यन निज तनय मात्मी कुरु शिव। जो भगवान केदार का मन से भी स्मरण कर लेता है तो उसके देखिए दस इंद्रियां और एक मन जो है उसको बस में हो जाता है। एकादश ज्योतिर्लिंग है इसका।
बिल्कुल, मैं मैं लौटूंगी मैं लौटूंगी आपके पास। ये तस्वीरें हमारे दर्शक लगातार देख रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देहरादून एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं। कुछ ही देर में वो सीधे रुख करेंगे केदार नगरी का, बाबा kedarnath के वो करेंगे दर्शन, विकास कार्यों का लेंगे जायजा। बड़ी कवरेज Aaj Tak पर लगातार जारी है। बहुत छोटे से ब्रेक के बाद हम फौरन हाजिर होंगे। तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, संजय शर्मा और मंजीत नेगी हमारे साथ केदार नगरी से जुड़े हुए हैं, उनके पास हम लेकर चलेंगे। फौरन हाजिर होंगे, कहीं जाएगा मत, आप देखते रहिए Aaj Tak. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Uttarakhand पहुंच चुके हैं। थोड़ी देर में kedarnath के दर्शन करते हुए PM आपको दिखाई देंगे। देहरादून की ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर राज्यपाल Uttarakhand के लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुरमीत सिंह पहुंचे हुए हैं। पूर्व सीएम त्रिवेंद्र रावत भी पहुंचे हुए हैं। मुख्यमंत्री ने भी उनका स्वागत किया। ये देख रहे हैं आप अलग अलग नेता वहां पर पुष्कर सिंह धामी उनकी अगवानी के लिए खासतौर से पहुंचे हुए हैं और यहीं से अब ये तमाम लोग पहुंचेंगे सीधे kedarnath और वहां पर करेंगे बाबा के दर्शन। PM बनने के बाद ये उनका पांचवां दौरा है। आपको बता दें कि 2017 से जो सिलसिला शुरू हुआ वो अनवरत लगातार जारी है। 2017 में कपाट खुलने और कपाट बंद होने दोनों ही मौके पर PM वहां पर पहुंचे हुए थे। उसके बाद 2018 में भी पहुंचे। 2019 में जब रिजल्ट आ रहे थे इलेक्शन के, उसके ठीक पहले यानी कि PM पद की शपथ लेने के पांच दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच गए थे। 17 घंटों तक वहां पर गुफा में उन्होंने साधना की थी, बाबा की अर्चना की थी। और अब एक बार फिर से कोरोना काल में वो नहीं जा पाए, लेकिन अब एक बार फिर से 2021 में विकास कार्यों की समीक्षा करने के लिए, जायजा लेने के लिए, शिलान्यास करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदार नगरी पहुंचने वाले हैं। इन्हीं तस्वीरों के साथ एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे। बड़ी कवरेज Aaj Tak पर लगातार जारी है, कहीं जाएगा मत, फौरन हाजिर होंगे। तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, आप देखते रहिए Aaj Tak.